हिन्द देश के निवासी सभी जन एक हैं, रंग रूप वेश भाषा चाहे अनेक हैं। काव्य समझूती, भारत देश में रहने वाले सभी लोग एक हैं। कवि कहते हैं कि उनके रंग, रूप, पहनावा और भाषाएँ भले ही अलग अलग क्यों न हो। बेला गुलाब जूही चंपा चमेली, प्यारे प्यारे फूल गूंथे माला में एक है। काव्य समझूती, कुदरत ने बेला यानी मोगरा, गुलाब, जूही, चंपा, चमेली जैसे अलग अलग रंग, सुगंध एवं कद के फूलों का सर्जन किया है, परंतु वे प्यारे प्यारे फूल माला में गूंथने पर एक बन जाते हैं। कवि कहना चाहते हैं कि भारत के लोग अलग अलग भाषा, रंग रूप के होने के बावजूद एक हैं। कोयल की कूक न्यारी, पपीहे की टेर प्यारी, गा रही तराना बुलबुल, राग मगर एक है। काव्य समझूती, कोयल की बोली अलग ही मनभावन होती है, पपीहे की बोली मीठी प्यारी होती है, बुलबुल भी सुंदर गीत गाती हैं। इन सब पक्षियों के गाने भले ही अलग अलग हों, पर उनका राग एक है। कवि कहते हैं कि अलग अलग बोली और भाषा बोलने वाले भारतवासी की आवाज़ एक ही है। गंगा यमुना ब्रह्मपुत्रा कृष्णा कावेरी, जाके मिल गई सागर में हुई सब एक हैं। काव्य समझूती, गंगा यमुना ब्रह्मपुत्र कृष्णा और कावेरी अलग अलग नदियाँ हैं, मगर सागर में मिलकर वे एक हो जाती है। कवि कहते हैं कि इस तरह देश प्रेम सभी भारतवासियों को एक बना देता है। धर्म है अनेक जिनका सार वही है, पंथ है निराले सबकी मंजिल तो एक है। काव्य समझूती, भारत में हिंदू, इस्लाम, शीख, जैन, पारसी और ख्रिस्ती धर्म के लोग रहते हैं। उनकी पूजा पद्धति अलग अलग है, लेकिन हर एक धर्म का सार एक ही है।